Hello friends welcome to hello friends welcome to golden career IBPS and SBI PO के Interview क्लासेस चल रही हैं। बेसिकली ये आईबीपीएस पीओ के Interview क्लासेस हैं जो ऑलरेडी सारी वीडियोस जिन्होंने क्लास ज्वाइन की हुई है, सत्तर वीडियोस वहां पर ऑलरेडी अपलोडेड हैं। अगर जब आप क्लास परचेज करेंगे, पूरी वीडियोस आप परचेज करने के बाद ही देख पाएंगे। कुछ साइट में इश्यूज थे पिछले तीन दिनों से, बहुत सीवियर थे, पूरी साइट हैक हो गई थी। जितना भी डेटा रिकवर हो पाया उसके बेस पे हमने रिकवर किया है। तो आपकी बेसिक फंक्शनैलिटी अब वर्किंग है, लॉग इन कर पाएंगे, वीडियो देख पाएंगे, पीडीएफ डाउनलोड कर पा रहे हैं। इस पार्ट फोर्टी में हम देखेंगे CGTMSE के बारे में। तो जब एक बार आप क्लास परचेज करके लॉगिन करेंगे तो कुछ ऐसे यहाँ पर देखिए आपका अकाउंट दिखेगा। ये सारे वीडियोस हैं, ये जितने आपको यहाँ पर दिखते जाएंगे। कुछ और वीडियोस चार छः आने हैं वो भी इसी में ऐड हो जाएंगे। एंड पीडीएफ सेक्शन में जाएंगे तो यहाँ पर आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी, जितनी भी Interview रिलेटेड ये सारी पीडीएफ हैं ये भी आपको मिल जाएंगी। Interview की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से हो जाएगी। पिछले आ, जो तीन दिनों में आपको इशू फेस किया आपने, बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई, उसके लिए एक्सट्रीमली सॉरी, लेकिन वो चीज़ें ऐसी थी जो कंट्रोल में नहीं थी और बहुत टाइम लगा क्योंकि डेटा कुछ था नहीं। एंड बार बार साइड अगर कुछ हम सही भी कर रहे थे तो बार बार अगेन हैक हो जा रही थी। तो पूरा डेटा वाइप करने के बाद जब फिर से सब हुआ तो अभी Interview जो लॉगिन है सिर्फ वही वर्क कर रहा है and S B I and I B P S का ही वर्क कर रहा है। आरआरबी वाला हमने यहाँ से अभी हटा दिया है। चलिए अब हम देखते हैं CGTMSE के बारे में। क्लास ज्वाइन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है।
एमएससी फुल फॉर्म आपकी पहली स्लाइड पे लिखा हुआ था, नहीं बोल रहा हूँ, एक बार बोल दे रहा हूँ, नोट कर लीजिए। Credit guarantee fund trust for micro and small enterprises. Basically क्या है, एक प्रकार का ये फंड ट्रस्ट है, ठीक है। इसको मैनेज किसके द्वारा किया जाता है? ये एक्चुअली मैनेज किया जाता है CGFT, ठीक है, credit guarantee fund trust. Credit guarantee fund trust है एक जो CGTMSE स्क्रीन प्रोवाइड करती है और ये क्रेडिट गारंटी, सॉरी ये जी है CGFT, ठीक है। एंड ये जो क्रेडिट गारंटी फंड ट्रस्ट है इसको इस्टेब्लिश किसने किया है? इसको इस्टेब्लिश किया है सेंट्रल गवर्नमेंट ने प्लस सिडबी ने मिलकर के। सिडबी क्या है? सिडबी है small industries development bank of India, आप लोग को पता है ऑलरेडी। एंड सिडबी का हेडक्वार्टर कहाँ है? लखनऊ में है, आप लोग ऑलरेडी पढ़ चुके होंगे, ठीक है। आ, तो सेंट्रल गवर्नमेंट एंड सिडबी ने मिलकर के इसको जो है स्टेब्लिश किया हुआ है। इसको मैनेज कौन करता है? <coughs> माफ करिएगा, CGFT manage करता है। एंड CGFT को स्टेब्लिश किया है सेंट्रल गवर्नमेंट प्लस सिडबी ने मिलकर के। ऑब्जेक्टिव क्या है इसका? ऑब्जेक्टिव है कि जो हमारे माइक्रो एंड स्मॉल एंटरप्राइजेज हैं उनको जो है बिना किसी रिस्क के, बिना किसी कोलेटरल, सॉरी रिस्क नहीं, बिना किसी कोलेटरल सिक्योरिटी के, बिना किसी थर्ड पार्टी गारंटी के लोन प्रोवाइड करना। अब देखिए होता क्या है, सपोज कोई एक एक्स वाई जेड पर्सन है, ये पर्सन है हमारे, ठीक है, और ये लोन लेने गए बैंक, इनके पास बहुत अच्छा बिजनेस आइडिया है, लेकिन एक ऐसा बिजनेस आइडिया है जो शायद सस्टेनेबल है, जो शायद आगे चल के बहुत अच्छा चलेगा, बहुत सारी जॉब्स भी जनरेट करेगा, लेकिन इनके साथ दिक्कत ये है कि इनके पास ना तो किसी थर्ड पार्टी की गारंटी है, ना ही इनके पास कोलेटरल सिक्योरिटी है। भाई आप लोग पढ़ रहे हो, आप में से किसी के पास बहुत अच्छा आइडिया हो, आप लोग किसी के दिमाग में हो या मुझको थोड़ा सा फंड मिल जाए तो मैं एक बिजनेस खड़ा कर सकता हूँ जिसमें दस बीस पचास सौ लोगों को मैं जॉब भी दे सकता हूँ, धीरे धीरे वो बिजनेस एक्सपेंड करेगा, ठीक है। लेकिन बैंक में आप लोन देने जाएंगे तो आपको लोन नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि आपके पास थर्ड पार्टी गारंटी नहीं है किसी की और आपके पास कोई भी कोलेटरल सिक्योरिटी नहीं है।
तो इसी को, इसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए गवर्नमेंट ने एक फंड का ट्रस्ट बनाया, ठीक है, कि लोगों को लोन मिल सके। मतलब गवर्नमेंट क्या करती है, बेसिकली गवर्नमेंट जो है ऐसे लोन्स को माइक्रो एंड स्मॉल एंटरप्राइजेस के लिए लोन देती है। गवर्नमेंट बैंक से कहती है कि आप इनको CGTMSE के अंतर्गत कवर करिए, आप इनको लोन प्रोवाइड करिए, एंड बाई बाई चांस इनका जो बिजनेस है वो चल नहीं पाता है, बिजनेस जो है इनका बंद हो जाता है, लॉस में चला जाता है और आपका लोन एनपीए हो जाता है, तो इस लोन को सरकार भरेगी, लोन का पैसा जो है आपकी सरकार चुकाएगी। तो क्या करती, यही है credit guarantee fund trust for micro and small enterprises. मतलब यहाँ पर आपको क्रेडिट की गारंटी मिलती है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को, ताकि वो बिना झिझके जो है लोन दे पाए, बिना किसी डर के, बिना इस डर के कि ये बिजनेस चलेगा नहीं चलेगा, लोन एनपीए तो नहीं हो जाएगा, उनको लोन मिलेगा। इसके लिए क्या करता है, जो बॉरोवर होता है वो फीस पे करता है CGTMSE के लिए। इस गारंटी के लिए बॉरोवर को जो है फीस पे करनी पड़ती है। अगर पूछा जाए कि क्या इसके लिए कोई फीस होती है तो बोलना हाँ सर फीस होती है। फीस की डिटेल मैं यहाँ पर नहीं बता रहा हूँ क्योंकि वो बहुत हेक्टिक है, मतलब ऐसा नहीं है कि बहुत ईजी ईजी है, एक परसेंट दो परसेंट मिलती है, उसमें बहुत से क्राइटेरियाज हैं, इसलिए फीस की डिटेल को मैं छोड़ रहा हूँ, लेकिन इस गारंटी के लिए फीस मिलती है, ठीक है। अब ये किसके लिए, ये सिर्फ माइक्रो एंड स्मॉल इंटरप्राइजेस के लिए ये गारंटी है, ठीक है। तो पहले हम बात ये कर लेते हैं कि माइक्रो एंड स्मॉल इंटरप्राइजेस का जो क्राइटेरिया था, ठीक है, आ, वो अब चेंज हो गया है। तो ये भी आपसे पूछा जाता है कि एमएसएमई का क्लासिफिकेशन क्या है। तो एमएसएमई, एमएसएमई का क्लासिफिकेशन देखिए, माइक्रो स्मॉल मीडियम, ठीक है, MSME micro small medium enterprises, ठीक है। पहले इसमें क्राइटेरिया क्या था, एक होता था आपका मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, एक होता है आपका सर्विस सेक्टर। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में क्या था कि इन्वेस्टमेंट अगर लेस देन 25 लाख है, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में, और अगर लेस देन 10 लाख है सर्विस सेक्टर में, तो वो होते थे माइक्रो हमारे इंटरप्राइजेस। स्मॉल कौन से होते थे, अगर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में लेस देन 5 करोड़ है और।